सब्सक्राइब कीजिए मेरा यूट्यूब चैनल, बगल में बेल आइकन भी ज़रूर दबाना ताकि आप मेरी आने वाली वीडियो मिस न कर पाओ।
नमस्कार भाई और बहनों, आपका मेरे YouTube channel online Gyan by Anand में मैं आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। आज मेरी भाई और बहनों ये उत्तराखंड जीके से संबंधित ये पांचवा भाग है। इससे पहले मैंने चार भाग अपने चैनल पे अपलोड कर दिए हैं, आपने वो भाग नहीं देखे हैं तो भाई और बहनों मैं अपनी वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन होता है उसमें उसकी लिंक आपको शेयर कर दूंगा, आप प्लीज़ उनको वॉच कर लें और फिर इस वीडियो का आपको पूरा सा बेनिफिट होगा। इसके बारे में आपको पूरी सी जानकारी, एक सीरीज के तहत मैं इस सीरीज को शुरू कर रहा हूँ भाई बहनों। तो आपको पूरी वीडियो जब वॉच होंगी तब आपको आगे आने वाली पार्ट धीरे धीरे समझ में आएंगी। तो भाई बहनों इससे पहले हम इस जीके पार्ट में हम पढ़ चुके हैं आधु मध्यकाल और प्राचीन काल में, और मध्यकाल में हमने बहुत बहुत फैक्टों के बारे में, जैसे कत्यूरी शासन के बारे में पढ़ा, कैसे कत्यूरी शासन में हमने पढ़ा कि कैसे कत्यूरी शासन की जानकारी हमें जो स्थानीय लोक गाथाएँ होती हैं उससे मिलती है। इसके बाद कत्यूरी शासन की जानकारी हमें स्थानीय लोक गाथाएँ होती हैं जो स्थानीय स्तर पर देवभूमि में कुमाऊं क्षेत्र में प्रचलित उनसे मिलती है। और फिर उसके बाद हमने पंवार वंश के बारे में पढ़ा। फिर भाई और बहनों हमने मध्यकाल के अंदर चंद वंश के बारे में भी पढ़ा। आज हम ऐसे सीरीज शुरू करते हुए हम पहुंच गए हैं आधुनिक काल में। आधुनिक काल में हम पढ़ेंगे भाइयों बहनों आज गोरखा शासन और हम पढ़ेंगे आज ब्रिटिश शासन। इनके जो महत्वपूर्ण हैं, जो उत्तराखंड देवभूमि इनसे कैसे आज़ाद हुआ, इसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा। और बिल्कुल भी मिस ना करें भाई बहनों, स्किप ना करें वीडियो बिल्कुल भी, आपको पूरे फैक्ट क्लियर होंगे इसमें। अब गोरखा शासन की बात करें भाई बहनों, हमने गोरखाओं के बारे में चंद वंश में पढ़ दिया था कि चंद वंश में क्या हुआ, ये चंद गोरखाओं ने क्या करा था, ये चंद वंश को एक छोटे से युद्ध में, हवालबाग के एक छोटे से युद्ध में ही क्या करा था, जो उस समय जो चंद वंश का जो शासक था वो कौन था, महेंद्र चंद को एक छोटे से युद्ध में सत्रह सौ नब्बे में ही क्या कर दिया था, हरा दिया था। सत्रह सौ नब्बे में हरा दिया था। और क्या करते उसके जो अल्मोड़ा के उत्तरी क्षेत्र में अपना अधिकार कर लिया था। इसलिए चंद वंश को जो पतन हुआ था वो गोरखाओं ने ही किया था, एक छोटे से युद्ध हवालबाग में। इनने क्या करा था कि भाई बहनों गोरखाओं ने उनके जो कमजोरी थी उनको पकड़कर उनको हरा दिया था। अब गोरखाओं की बात करें तो भाई बहनों गोरखा नेपाल के थे और ये बहुत लड़ाकू और क्या थे, साहसी थे। ये बहुत साहसी और बहादुर और पराक्रमी थे भाई बहनों, नेपाल के थे, ये बहुत लड़ाकू और साहसी और पराक्रमी कहे जाते थे उस समय के। उस समय के जो सबसे जो खतरनाक शासकों में इनकी गिनती होती थी भाई बहनों, बहुत पराक्रमी माने जाते उस समय। और इनके बारे में और बताएं तो भाई बहनों जैसे ही उन्होंने सत्रह सौ नब्बे में क्या किया, यहाँ पर क्या किया, अल्मोड़ा में चंदवंश पर हमला किया तो इन्हें चंदवंश का क्या कर दिया, चंदवंश को आ, अपने घुटने टेकने में मजबूर कर दिया और चंदवंश महेंद्र चंद को मार गिराया गया और फिर वहाँ पे गोरखा शासन की स्थापना हुई अल्मोड़ा में सात सौ नब्बे में। ये हमने चंदवंश वाली पार्ट में पढ़ दिया है, आपने वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ वीडियो देख लें। और हमने उसके बाद पढ़ा कि फिर गोरखाओं ने क्या करा, अल्म यहाँ पर यानी गढ़वाल में भी, गढ़वाल को भी अपने मुट्ठी में करना चाहा और गढ़वाल पर भी हमला बोल दिया, ढाबा बोल दिया अपना। तो वहाँ पे उस समय के राजा ने उन पर क्या कर दिया था, उनसे अपने राज्य को बचा लिया था और गोरखाओं पर क्या लगा दिया था, एक टैक्स लगा दिया, कर लगा दिया, वार्षिक पच्चीस हजार रुपये का कर लगा दिया था कि आइंदा यानी अगली बार से आप यहाँ पर कोई भी हमला नहीं करोगे करके एक संधि के तहत पच्चीस हजार का कर, वार्षिक कर गो, उस गोरखाओं पर लगा दिया था। किसने? गढ़वाल के राजा थे उस समय जो उन्होंने। तो फिर क्या हुआ, गढ़वाल में भाई और बहनों भीषण आपदा आ गई 1803 बाद पाँच अठारह सौ तीन में। और क्या हुआ, गढ़वाल उस समय क्या हो गया, छिन्न भिन्न हो गया और उस समय गढ़वाल क्या हो गया, आपदा से ग्रसित था। तो गोरखाओं ने मौके का फायदा उठाया मेरे प्यारे भाई बहनों, और क्या हुआ, गढ़वाल को, गढ़वाल पे आक्रमण कर दिया, गढ़वाल पे ढाबा बोल दिया अपना। और क्या हुआ, कई और गढ़वाल में जो उस समय राजा थे उनको हरा दिया था। वो जब गोरखा शासन की बात करें उस समय कौन थे, अठारह सौ तीन में अमर सिंह थापा और हस्तदल चौतरिया थे उस समय, उनके बीच ही संधि भी हुई थी। ये ही क्या थे उस समय, गोरखा शासन इन्हीं के हत्थे था और इन्होंने ही ये सेना के सेना नायक थे उस समय, इन्होंने गोरखा के सेना नायक थे। इन्होंने क्या किया, गोरखाओं पर उस पर गढ़वाल पर हमला बोल दिया। इनको वही कर लगाया गया था एक संधि के तहत, अगली बार से हमला नहीं करोगे करके। फिर भाई और बहनों ने 1803 में हम संधि के विरुद्ध जाकर 1803 में इनने आपदा का फायदा उठाकर वहां पे हमला बोल दिया और गढ़वाल का उस समय जो राजा थे प्रद्युमन शाह थे। प्रद्युमन शाह उस समय क्या हो गए, इनसे हार का सामना करना पड़ा भाई बहनों गोरखाओं से, क्योंकि उस समय क्या थी यहाँ पे गढ़वाल पे से वह क्या थी, वहाँ पे सारे किले जो थे रक्षा के किले बह गए थे, आपदा से ग्रसित था और जन माल की हानि हो गई थी बहुत, यानी गढ़वाल क्या हो गया था, अस्त व्यस्त हो गया किससे, आपदा से। और उस समय गोरखाओं के आक्रमण के दौरान गढ़वाल के राजा थे जो प्रद्युमन शाह, उनने फिर एक और संधि रखी। उन्होंने कहा कि 14 मई 1804 को गोरखाओं और और हमारे बीच यानी गढ़वाल के जो उस समय के राजा थे, पंवार वंश के प्रद्युमन शाह थे, उनके बीच एक युद्ध होगा, यानी निर्णायक युद्ध होगा। उसमें जो जीता उसका गढ़वाल। ऐसा निर्णायक युद्ध कहाँ पे हुआ मेरे प्यारे भाई बहनों? चौदह मई 1804 को खुड़बुड़ा मैदान में हुआ, जो खुड़बुड़ा मैदान देहरादून में स्थित है भाई बहनों, निर्णायक युद्ध हुआ। उसमें क्या हुआ, पंवार वंश का जो शासक था उसमें प्रद्युम्न शाह, वो क्या हो गया, वीर गति को प्राप्त हो गया। और वीर गति को प्राप्त होने पर भाई और बहनों क्या हुआ, वीर गति को जैसे ही प्रद्युम्न शाह प्राप्त हुए वैसे ही गोरखाओं का आधिपत्य कहाँ भी हो गया मेरे प्यारे भाई बहनों, कहाँ पे, गढ़वाल में और कुमाऊं दोनों में ही 1803 में गढ़वाल में और अट्ठा सत सौ नब्बे में कहाँ पे, कुमाऊं में अधिकार हो गया। अब कुमाऊं और गढ़वाल किसके अधीन आ गया, अत्याचारी गोरखाओं के अधीन आ गया, जो अत्याचारी शासक कहे जाते हैं, जिनको उस भाषा में गोरख्याली कहा जाता है। ये भी मैं आपको फैक्ट बताऊंगा। तो भाई और बहनों, ये मैंने आपको थोड़ा सा इस पीछे की वीडियो के बारे में जानकारी दी। अब बात, बात करें तो फिर कर्नल निकोलस और कर्नल गार्डनर ने क्या किया था भाई और बहनों, 1815 में अल्मोड़ा को विजित कर लिया था। अब बात करें कर्नल निकोलस और कर्नल गार्डनर थे कौन, तो फिर भाई बहनों जैसे ही मैंने आपको बताया कि गोरखा शासन का, गोरखा का शासन कहाँ पर कहाँ हो गया था, गढ़वाल और कुमाऊं दोनों में हो गया था। तो फिर जो प्रद्युमन शाह के दो लड़के थे, यानी दो लड़के थे, एक था प्रीतम शाह, एक था सुदर्शन शाह। प्रीतम शाह और दूसरा था सुदर्शन शाह। प्रीतम शाह को तो गोरखाओं ने बंदी बनाकर क्या कर दिया था, अपने काठमांडू भेज दिया था। और जो सुदर्शन शाह था वो उनसे भाग निकल कर, बच निकल कर कहाँ चले गया था, वो चले गए थे कहाँ, हरिद्वार रह रहे थे। वो हरिद्वार में अपनी जीत की प्रतीक्षा कर रहे थे, अपनी रणनीति बना रहे थे। और उस रणनीति में उनका एक काम आए भाई, उन्होंने क्या करा, जो उस समय भारत के, यानी भारत पे उस समय भी भाई और बहनों किसका ही राज था, अंग्रेज और ब्रिटिश सेना का ही राज था। तो उस समय जो यहाँ के वाइसरॉय थे लॉर्ड वेलिंग, वेलिंगटन, वेलिंगटन ने क्या से ने क्या मांगी, लाल हैंगिस्टिंग, सॉरी भाई बहनों, जनरल गवर्नर जनरल थे, गवर्नर जनरल से लॉर्ड हैंगिस्टंग से मांगी भाई बहनों अक्टूबर अठारह सौ चौदह लगभग के आसपास उनने उनसे मदद मांगी सुदर्शन शाह ने लॉर्ड, लॉर्ड हैंगिस्टंग से। वो क्या थे उस समय, गवर्नर जनरल थे।
भारत के। तो भाई बहनों, जैसे ही सुदर्शन शाह ने उनसे मदद मांगी, सुदर्शन शाह ने क्या मांगी, लॉर्ड हेस्टिंग्स से उनकी मदद मांगी। तो तो भाई बहनों फिर क्या हुआ, जो गोरखा जो लॉर्ड हेस्टिंग्स थे उनसे क्या मांगी गई, सुदर्शन शाह के द्वारा मदद मांगी गई। उनसे कहा गया कि जो मेरा राजपाट था वो ऐसे ऐसे अपनी जो पूरी समस्या है उनको बता दी गई। और एक संधि के तहत क्या हुआ, गढ़वाल पर क्या हुआ, उसने अपनी सेना भेज दी और अक्टूबर 1814 को गोरखों के विरुद्ध अंग्रे, अंग्रेजी सेना भेज दी। और 1815 में गढ़वाल क्या हो गया भाई बहनों, 1815 में गढ़वाल को ब्रिटिश सेना ने क्या कर दिया था, अपने अधीन कर दिया, यानी स्वतंत्र कर दिया था। अब बात करें भाई बहनों, फिर क्या हुआ, सुदर्शन शाह ने जो उस समय पे बात की थी उनसे संधि के तहत जो युद्ध व्यय था सात लाख रुपए अंग्रेजों को देने थे, सात लाख रुपए युद्ध व्यय देना था। तो क्या करा, सुदर्शन शाह नहीं दे पाया। तो अंग्रेजों ने क्या करा भाई बहनों, आधा राज्य तो था उसको एक संधि के तहत हड़प लिया था और सुदर्शन शाह को एक छोटा सा प्रांत दे दिया था, श्रीनगर का एक छोटा सा प्रांत देकर, और अपना जो राजपाट था वो नॉन रेगुलेशन प्रांत कर कर एक अपना जो उत्तर पूर्वी भाग में अपना एक अलग राजपाट कर दिया था किन्होंने, अंग्रेजी सेनाओं ने, अंग्रेजी जो ब्रिटिश सेना थी उनने। तो इस प्रकार भाइयों बहनों ये प्रोसेस चली और वहाँ पर क्या हो गया, ब्रिटिश सेना का, ब्रिटिश का आधिपत्य हो गया कहाँ पर, गढ़वाल पर। इस प्रकार अब बात करें, ये हमने बताया कि जो कर्नल निकोलस और कर्नल गार्डनर थे, इनने 1815 में अल्मोड़ा पर भी क्या कर दिया था, अल्मोड़ा को जीत लिया था, जिसमें क्या था, गोरखाओं का शासन था उस समय। कहाँ पर, कहाँ पर, यहाँ पर क्या, अल्मोड़ा पर गोरखा का शासन था। तो कर्नल निकोलस और कर्नल गार्डनर ने 1815 में अल्मोड़ा को विजित कर लिया था और जनरल अटॉर्न आक्टरनोली ने 15 मई 1815 को वीर गोरखा सरदार अमर सिंह थापा को मलाव के किले, मलाव का किला जीत दिया था। और इस प्रकार भाई बहनों गोरखाओं का पतन का समय आ गया था, क्योंकि जो ब्रिटिश सेना थी भाई बहनों गढ़वाल से बढ़कर कहाँ आ गई थी, अल्मोड़ा की ओर आ गई थी, जहाँ पे अल्मोड़ा पर उस समय का शासन था, ब्रिटिश किसका था, गोरखा, गोरखाओं का शासन था। इसमें कर्नल निकोलस और कर्नल गार्डनर ने बाद में अठारह सौ पंद्रह में किसको जीत दिया था, अल्मोड़ा को जीत दिया था। जनरल आक्टरनोली ने पंद्रह मई अठारह सौ पंद्रह को वीर गोरखा सरदार अमर सिंह थापा को मलाइब का किला जीत लिया था। ये दो महत्वपूर्ण घटनाएं किसने कर दी थी भाई बहनों, अंग्रेजी सेना, ब्रिटिश सेना ने। तो इस प्रकार गोरखाओं का पतन का कारण आ गया था। और 27 अप्रैल फिर 1815 को कर्नल गार्डनर, उस समय कुमाऊं के कर्नल कौन थे भाई बहनों, कर्नल गार्डनर तथा नेपाली गोरखा शासक बमसा के बीच, नेपाली गोरखा शासक बमसा के बीच क्या हुआ, एक संधि हुई भाई बहनों। क्या हुई, एक संधि हुई, क्योंकि इनने क्या कर दिया था, विजित कर दिया था। दो महत्वपूर्ण घटनाएं हो गई थी। ब्रिटिश सेना ने क्या कर दिया था, अठारह सौ पंद्रह पंद्रह में अल्मोड़ा को विजित कर लिया था इन दो गवर्नरों ने, और जनरल ऑक्टरलोनी ने पंद्रह मई को वीर गोरखा अमर सिंह थापा जो कि पराक्रमी योद्धा था गोरखा शासन का, उससे मलाव का किला जीत लिया था। तो इस प्रकार सत्ताईस अप्रैल अठारह सौ पंद्रह को कर्नल गार्डनर और कुमाऊं के गोरखा कर्नल गार्डनर और जो ब्रिटिश सेना का कर्नल गार्डनर हो गया और वहाँ का अंग्रेजी से वहाँ क्या कहते हैं, सॉरी गोरखा सैनिक, गोरखा शासन का क्या बमसाह के बीच क्या होगी, एक संधि के तहत कुमाऊं की सत्ता किसको सौंप दी भाई बहनों, गोरखा शासन की सत्ता किसको सौंप दी, अंग्रेजों को सौंप दी। और क्या हो गया, गोरखा शासन की समाप्ति हो गई। और कुछ शासक इसमें ऐसे थे भाई बहनों जो इसको नहीं मान रहे थे और अपने जिद पे अड़े हुए थे। तो जैसे ही अमर सिंह थापा अमर सिंह थापा के हार के बाद क्या हुआ, गोरखाओं ने और अंग्रेजों के बीच क्या हुई, 28 नवंबर 1815 को क्या हुआ, अमर सिंह थापा जिसे मलाइफ का किला जिसने आक्टरनोली ने जीता था, उस गोरखाओं के बीच यानी अमर सिंह थापा की हार के बाद अंग्रेजों के मध्य गोरखों और अंग्रेजों के मध्य कहाँ पर हुई थी, 28 नवंबर 1815 को संगोली में एक संधि हुई थी। इसके बारे में हम आगे डिटेल से पढ़ेंगे। और अब बढ़ते हैं भाई बहनों संगोली की संधि के बारे में। अब संगोली संगोली के संधि के बारे में आपको बताऊं तो भाइयों बहनों, संगोली क्या संधि क्या थी, ये गोरखाओं और ब्रिटिश सेना के बीच इसमें क्या क्या महत्वपूर्ण फैक्ट थे, उसको क्या क्या बात हुई थी और क्या क्या इसमें रखे गए थे प्रावधान, ये सब के बारे में जिक्र करेंगे। अब संगोली संधि के बारे में बात करें तो चंपारण जिला बिहार में हुई थी भाइयों बहनों, ये किसके बीच, किसके, जब अमर सिंह थापा से मलाइब का किला जीत लिया था, मलाव का किला जीत लिया था ब्रिटिश सेना ने, तब तब गोरखाओं को लगा कि अब हमारा जो एक पराक्रमी योद्धा है उससे उससे वो भी हार गया ब्रिटिश सेना से, इसलिए वो हारने को मजबूर हो गई और ब्रिटिश सेना से के सामने हाथ खड़े कर दिए। तो इस प्रकार संगोली संधि में के तहत कहाँ ब्रिटिश सेना और गोरखाओं के बीच एक संधि वो बातचीत हो गई भाई बहनों, चंपारण जिला बिहार में हुई संगोली संधि। कब, अठारह अट्ठाईस नवंबर अठारह सौ पंद्रह ईस्वी को। तो इसको इस इसमें बात करें कुछ दो इसमें थे भाई बहनों शासक थे नेपाल के गोरखा सैनिक, ये क्या करते इसको इनकार करते, इसको मानने से इनकार करते। इसमें संधि में जो बातें कही गई थी उनको मैं आपको दोहरा दे रहा हूँ। गोरखाओं ने संधि के तहत क्या कहा गया था कि गोरखाओं ने कुमाऊं की सत्ता अंग्रेजों को सौंपी थी और गढ़वाल और कुमाऊं को अंग्रेजों को सौंपा था, यानी दो गढ़वाल को तो पूरा पहले वो हो गया था विजित और कुमाऊं को भी अंग्रेजों को सौंपा था। और गोरखाओं को सिक्किम से भी हटाकर काठमांडू में भी ब्रिटिश सेना रखी जिसमें गोरखाओं ने को भर्ती कर दिया। ये तीन प्रावधान रखे भाई बहनों।
संगोली संधि में, जो कि चंपारण बिहार में हुई थी। एक बार मैं आपको और दोहरा दे रहा हूँ, इसमें क्या क्या प्रावधान लगे थे इस संधि में। गोरखाओं ने कुमाऊं की सत्ता अंग्रेजों को सौंपनी थी और गढ़वाल और कुमाऊं से गोरखाओं को जाना था और गोरखाओं को सिक्किम से भी हटना था और काठमांडू में ब्रिटिश सेना रखनी थी और उसमें जिसमें गोरखा गोरखा सैनिक भर्ती भी होंगे। ऐसे प्रावधान ब्रिटिश सेना ने रख दिए थे संगोली संधि में, चंपारण बिहार में। तो इस प्रकार इस संधि को नेपाल सरकार मानने को तैयार नहीं थी। तो इस प्रकार ब्रिटिश सेना जो कि भाइयों बहनों एक जा, मानी जानी सेना थी, उसने क्या करा, नेपाल पर चढ़ाई कर कर नेपाल यानी काठमांडू पर चढ़, नेपाल पर चढ़ाई कर काठमांडू पर ही मार्च उनको हरा दिया था और मार्च उन्नीस सौ अठारह सौ सोलह को इस संधि को नेपाली शासक जो था, नेपाल सरकार इस संधि को मानने को तैयार हो गई। तो इस प्रकार भाई और बहनों, ये जो हुआ गोरखा शासन का उत्तराखंड से नामो निशान पत्ता हट गया इस प्रकार। तो इस प्रकार इनका शासन की बात करें, इनका शासन कितना रहा? कुमाऊं में इनकी शासन की बात करें तो 25 साल रहा भाई और बहनों, सत्रह सौ नब्बे से 25 साल रहा। और गढ़वाल में इनका शासन की बात करें 1803 से साढ़े दस वर्ष तक इनका शासन रहा, 1815 तक रहा इनका शासन को अंग्रेजों का, ये इनका ना गोरखाओं का। तो इनका लगभग ईयर की ये हो गया इसके बारे में। तो भाई बहनों इस प्रकार गोरखा शासन क्या हो गया। तो भाई और बहनों हमने गोरखा शासन के बारे में पूरा पढ़ दिया है। गोरखा शासन क्या हो गया, उत्तराखंड से पतन हो गया। अब उत्तराखंड पर क्या हो गया भाई बहनों, किसका राज्य हो गया, ब्रिटिश शासन का। अब पढ़ेंगे हम ब्रिटिश शासन के बारे में। तो भाई बहनों ब्रिटिश शासन को पढ़ने से पहले हम मैंने बता दिया था आपको ब्रिटिश शासन की उत्पत्ति कैसे हुई उत्तराखंड में, क्या हुआ, थोड़ा सा आपको ब्रीफ में और बता दूं। ब्रिटिश शासन भाइयों बहनों मैंने बता दिया पवार वंश के जो शासक थे सुदर्शन शाह के आमंत्रण पर ही ब्रिटिश शासन ने गोरखाओं को क्या हुआ था, यहाँ से उत्तर गढ़वाल से भगाया था। तो इस और तो संधि के तहत सुदर्शन शाह जो थे पवार वंश के शासक, वो क्या कर संधि के तहत जितना उनका व्यय था वो नहीं दे पाए और उनका क्या हो गया, ब्रिटिश शासन ने क्या कर दिया था, अपना एक प्रांत पूरा बना दिया था, यानी आधा जो राज्य था वो ले लिया था और सुदर्शन शाह को एक छोटा सा राज्य देकर वहाँ स्थापित कर दिया था। इसके बारे में हमने पढ़ चुके हैं पहले। अब हम पढ़ चुके हैं कि ब्रिटिश शासन की इस यहाँ कैसे हुआ आगमन। अब पढ़ें ब्रिटिश शासन के बारे में। ब्रिटिश शासन कब इसका अधिकार की कुमाऊं में अधिकार की बात करें, वो गोरखाओं का अधिकार हमने पढ़ा था 1815 में चले गए थे कुमाऊं से गोरखा। तो अप्रैल 1815 में इनका कुमाऊं पर क्या हो गया था, अधिकार हो गया था। टिहरी रियासत जो कि सुदर्शन शाह की थी, उसको छोड़कर पूरे ओवरऑल जो उत्तराखंड में था, यानी कुमाऊं और गढ़वाल क्षेत्र में टिहरी रियासत छोड़कर ब्रिटिश सेना का ही अधिकार था। और जो भी प्रांत थे इसके, वो क्या होते, नॉन रेगुलेशन प्रांत के तहत ब्रिटिश सेना इस पर अपना अधिकार करी थी। और नॉन रेगुलेशन प्रांत के तहत जो इसकी इस क्षेत्र का कर्नल चुना गया था, वो चुना गया था 1815 में ई गार्डनर, ई गार्डनर को चुना गया था। अब आप बात करें क्वेश्चन पेपर में किस तरह से आ सकता है भाई बहनों प्रश्न आपका, जो कुमाऊं का जो प्रथम कमिश्नर था वो कौन था? ई गार्डनर था भाई बहनों, जिसको भाई ब्रिटिश सेना ने नॉन रेगुलेशन प्रांत के तहत, यानी जो भी जो टिहरी रियासत को छोड़कर जो नॉन रेगुलेशन प्रांत बनाया था उत्तराखंड में कुमाऊं और गढ़वाल को मिलाकर, उसका जो प्रथम कमिश्नर चुना था ई गार्डनर को चुना था अठारह सौ मई पंद्रह सौ अठारह सौ पंद्रह में ईस्वी में। अब बात करें टिहरी रियासत को छोड़ा और पूरी प्रांत को नॉन रेगुलेशन बना दिया था, इसके बारे में हमने बता दिया था। अब हम नेक्स्ट स्लाइड में जो पढ़ेंगे उसमें हम पढ़ेंगे ब्रिटिश सेना की क्या रणनीति रही, अपना जो उनका राजपाट था, उनका जो करने का काम करने का तरीका था, उसके बारे में आप पढ़ोगे कि उनने किस प्रकार किस रणनीति के तहत काम किया, उसके बारे में आपको बारीकी से बताऊंगा। तो ब्रिटिश सेना की जो रणनीति के बारे में बात करें तो उनने फर्स्ट क्या करा, कुमाऊं पर क्या करा उनने अपनी जो प्रशासनिक सुविधा, अपनी सुविधा के लिए जो प्रशासनिक उनका सुविधा का ढांचा था, उसके लिए उनने क्या करा, कुमाऊं को एक जनपद का गठन कर दिया। जो कुमाऊं था उनको एक जनपद यानी ज़िला बना दिया था, कुमाऊं को जनपद करके एक जनपद बना दिया, यानी ज़िला बना दिया था, गठन कर दिया था। और गढ़वाल जो नरेश थे उस समय उनको एक छोटा सा उनका जो राजपाट था उनको एक परगना बना दिया था, जो उनका परगना एक क्षेत्र बना दिया था और अपना जनपद बना दिया था पूरा गढ़ गढ़ कुमाऊं को, कुमाऊं इस साइड के जो भी क्षेत्र आते थे। और उनने क्या करा, देहरादून को दूसरा जो उनने वर्क किया, काम किया, देहरादून को अठारह सौ सत्रह में सहारनपुर जनपद में शामिल कर दिया था। और उनने अब एक प्रश्न आता है कि सहारनपुर जनपद में क्यों करा, उनको क्या फ़ायदा हुआ? क्योंकि बारह भाई और बहनों पता ही होगा आपको उस समय क्या था, यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी का ही राज था। आपने जीएस वाले पार्ट में पढ़ा होगा, भारत में उस समय ईस्ट इंडिया कंपनी का ही राज था, यानी भारत उस समय गुलामी की बेड़ियों में था। तो इस प्रकार उनने अपनी सुविधा के लिए देहरादून को अठारह सौ सत्रह में सहारनपुर जनपद में मिला दिया था। इसमें तीसरे फैक्ट की बात करें, इसमें जो पहले पहले कुमाऊं जनपद जो था, कुमाऊं जनपद और टिहरी गढ़वाल राज्य में बांट दिया था। उनने प्रशासनिक अपनी सुविधा के लिए फिर आरंभ में उनने क्या करा, उत्तराखंड को दो राजनीतिक प्रशासनिक इकाइयों में बांटा। दो रो दो राजनीतिक प्रशासन इकाइयाँ थी, टिहरी गढ़वाल और कुमाऊं जनपद में बांट दिया था। उनने जो भी अपना अपनी जो प्रशासनिक इकाई, जो भी ढांचा होगा उनका काम करने का तरीका, उनने फिर एक पहले तो उन्हें कुमाऊं जनपद में बांटा, फिर उन्हें टिहरी राज्य में गढ़वाल का क्षेत्र क्या कर दिया, टिहरी गढ़वाल कर दिया, और जो कुमाऊं का था एक जनपद, यानी दो जनपदों में बांट दिया था। गढ़वाल का क्षेत्र टिहरी हो गया और कुमाऊं का क्षेत्र कुमाऊं जनपद में बढ़ गया था। अब चौथे फैक्ट की ओर बढ़ते हैं। चौथा उनने क्या करा भाई बहनों, अठारह सौ चालीस में उन्होंने ब्रिटिश राज्य की जो ब्रिटिश गढ़वाल की राजधानी थी वो पौड़ी गढ़वाल ला दिलाई। अब भाई बहनों पूरा उनका क्षेत्र था, पूरा उनका हक था, और जो वहाँ का उसमें बनाया था उसको तो पूरा नॉन रेगुलेशन प्रांत था, यानी किसी का अधिकार नहीं था, सिर्फ ब्रिटिश सेना का था, तो वो अपनी मनचाही कर रहे थे। 1840 में उनने क्या करता है, ब्रिटिश गढ़वाल को अपनी राजधानी, ब्रिटिश गढ़वाल की राजधानी पौड़ी गढ़वाल ला दी गई। वहाँ से उनने क्या कर दिया था, अपनी राजधानी पौड़ी गढ़वाल लाई थी, जो कि जनपद बन गया था। अब चौथे फैक्ट की बहुत बात करें तो अठारह सौ चौवन में उन्हें नैनीताल को कुमाऊं का मुख्यालय तथा अठारह सौ चौवन से अठारह सौ इक्यानवे तक इसमें कुमाऊं और पौड़ी गढ़वाल जनपद शामिल कर दिए थे। जैसे कि मैंने आपको बता दिया है कि वो दो भागों में अपनी प्रशासनिक इकाइयों के लिए उनने जो गढ़वाल का क्षेत्र था उसको पौड़ी गढ़वाल में बांट दिया था, और कुमाऊं का जो कुमाऊं क्षेत्र था वो कुमाऊं जनपद में बांट दिया था, और इसका मुख्यालय कहाँ कर दिया था, अठारह सौ चौवन में नैनीताल में कर दिया था। और अठारह सौ चौवन से इक्यानवे के बीच उनने कुमाऊं में क्या करते थे, ये दो जनपद शामिल कर दिए थे। और उनने एक काम और कर दिया, अठारह सौ इक्यानवे में जो उनका नॉन रेगुलेशन वाला प्रांत वाला, जो उनने नॉन रेगुलेशन प्रांत गढ़वाल और कुमाऊं क्षेत्र के लिए, गढ़वाल क्षेत्र के लिए नॉन रेगुलेशन प्रांत की जो जो वेरी वरीयता रखी गई थी उसको हटाकर अठारह सौ इक्यानवे में संयुक्त एक राज्य बनाने का संकल्प लिया। और 1902 में भाई बहनों उनने क्या करा, आगरा और अवध का गठन किया। संयुक्त प्रांत आगरा, संयुक्त प्रांत आगरा और अवध का गठन कर कर उन्नीस सौ सैंतीस में संयुक्त प्रांत जनवरी में उत्तर प्रदेश का अंग बना दिया। तो इस प्रकार इनका राजनीतिक ढांचा बहुत ही महत्वपूर्ण था भाई बहनों। इनका जो काम करने का तरीका था वो बहुत अलग था किससे, गोरखा शासन से। और इसके बारे में हमें जानकारी मिलती है। सन उन्नीस सौ चार की बात करें तो सन उन्नीस सौ चार में नैनीताल गजेटियर में जो इस राज्य के लिए कहा गया है, यानी जो कुमाऊं परगना हो गया और जो पौड़ी गढ़वाल का जो भाग था उसके लिए नैनीताल गजेटियर में हिल स्टेट नाम दिया गया है, जो 1904 में प्रकाशित हुई। तो इस प्रकार भाइयों बहनों यहाँ पर क्या हो गया, कुमाऊं में भी यानी कुमाऊं गढ़वाल में भी किसका राज्य हो गया, ब्रिटिश सेना का। भारत में तो था ही, कुमाऊं गढ़वाल में भी ब्रिटिश सेना का राजपाट हो गया। अब हम इसके बाद पढ़ेंगे जो स्वतंत्रता के लिए यानी स्वतंत्रता के का उत्तराखंड का योगदान नेक्स्ट वीडियो में, और हम पढ़ेंगे कि उत्तराखंड की जो राज्य बनाने के लिए आंदोलनकारियों का जो संघर्ष था उसके बारे में भी पढ़ेंगे भाई बहनों। तो आज इस वीडियो में हमने पढ़ा गोरखा शासन और किसके बारे में, ब्रिटिश शासन के बारे में भाई बहनों डीपली पढ़ा। आपको वीडियो अच्छी लगी तो भाई बहनों बहुत मेहनत लगती है, प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन जरूर दबाए। नेक्स्ट वीडियो का मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।